HSSC नए आयोग का गठन, पुराना आयोग भंग, चेयरमैन सहित नए छह सदस्य होंगे। चेयरमैन इंटरव्यू भी आपको दिखाएंगे, आखिर चेयरमैन साहब ने क्या कहा है। सभी को राम राम नमस्ते, सभी का मोस्ट वेलकम, हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन आपके अपने परिवार Class Hub YouTube चैनल में। आइए जानते हैं कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है, किसे चेयरमैन बनाया जाएगा और किन्हें छह सदस्य बनाया जाएगा, कौन सी योग्यता रखने वालों को चेयरमैन और चेयरमैन के साथ साथ टीम में छह सदस्य गठित किए जाएंगे। चलिए सबसे पहले तो जान लेते हैं, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का नए सिरे से पुनर्गठन होगा। चेयरमैन छह सदस्यों के लिए मंडल आयुक्तों से सिफारिशें मांगी गई हैं। भोपाल सिंह खदरी ने चेयरमैन पद से इस्तीफा दे दिया क्योंकि 23 मार्च 2024 को उनका कार्यकाल पूरा हो रहा था और आज आचार संहिता भी लग रही थी। आगे जानते हैं फटाफट से, छह सदस्यों में दो तो ऐसे होंगे जिन्हें 10 साल सरकारी नौकरी का अनुभव रहा हो, 10 साल या उससे ज्यादा। जी हाँ, यदि आपको भी 10 साल या उससे ज्यादा सरकारी नौकरी का अनुभव है और यदि आपने अब अपनी नौकरी से त्याग पत्र ले लिया हो तो आप भी आवेदन कर सकते हैं। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का नए सिरे से पुनर्गठन होगा। इसके लिए चेयरमैन और छह सदस्य बनाए जाएंगे। मौजूदा आयोग के चेयरमैन और सदस्यों का कार्यकाल 23 मार्च तक हो रहा था, लेकिन 15 मार्च को ही चेयरमैन साहब ने इस्तीफा दे दिया है और अब यानी कि वे छः साल तक जो सदस्य रहे, तीन साल तक चेयरमैन रहे, ये बातें बताई गई हैं। यहाँ पर सरकार ने मंडल आयुक्तों से सिफारिशें मांग ली हैं। आप देख सकते हैं यहाँ भारत सरकार में 10 साल, हरियाणा राज्य सरकार या भारत सरकार में 10 साल से ज़्यादा अवधि की सर्विस रही हो तो आप भी अपना आवेदन यहाँ पे कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। इतनी बातें तो आपको पता ही चल गई कौन नियुक्त किए जा सकते हैं और कितने सदस्य। अब बात करते हैं चेयरमैन साहब ने इंटरव्यू दिया उसमें क्या कहा। भोपाल सिंह खदरी ने एक महीने का वेतन गोपनीय शाखा के कर्मचारियों को दिया। चेयरमैन ने इस्तीफा देने के बाद कहा कि सदस्यों का कार्यकाल 23 मार्च को समाप्त हो रहा था। मैंने मुख्य सचिव को इस्तीफा दे दिया। नई जिम्मेदारी मिलने के कारण इस्तीफा दिया है। मैं अपने कार्यकाल से संतुष्ट हूं। मेरे कार्यकाल में पैंतालीस हजार पदों पर भर्तियां करके एक मिसाल पैदा हुई। इस बात पे तो ताली बज जानी चाहिए। कितनी बड़ी मिसाल, युवाओं को दुखी करके ये मिसाल खड़ी कर दी है। यानी कि जब तक सिर पे इलेक्शन नहीं आया कोई भर्तियां नहीं, सिर पे इलेक्शन आते ही भर्तियों का बटन दबाते हैं और वाह वाही लूटने की कोशिश भी करते हैं। पिछले एक महीने में लगभग बाईस हजार पदों पे बताया भर्तियां की। इससे पहले भी तेईस हजार पदों पर भर्तियां की, यानी पिछले सालों से तेईस हजार और मात्र तीन दिन में बाईस हजार या ती, तीन दिन में या तीस दिन में कुछ भी लगाओ बाईस हजार भर्तियां ये कर देते हैं। इस प्रकार पैंतालीस हजार पिछले तीन वर्षों में भर्तियां की गई। मुझे दुख है कि हाई कोर्ट में लंबित कोर्ट केस के कारण टीजीटी और ग्रुप छप्पन सत्तावन का रिजल्ट नहीं दे पाए। अच्छा जी, यानी कि वहां पे रिजल्ट देना ही नहीं चाह रहे थे। दूसरे शब्दों में कहें तो शायद हम कोर्ट को अपना पक्ष सही तरीके से समझाने में कामयाब नहीं हो पाए। कोर्ट तो समझने को तैयार थे, आप समझाने वाले तो बनते। मुख्यमंत्री मनोहर लाल की पारदर्शिता, योग्यता, निष्पक्षता से काम करने वाली छवि से काम करेगा, ऐसा मुझे विश्वास है। सरकार और संगठन जो जिम्मेदारी मुझे देने जा रहा है उसे भी मैं ईमानदारी के साथ निभाऊंगा। मैं अपना एक महीने का वेतन कार्यकाल में कार्यरत चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों और मेरे साथ देर रात तक कार्य करने वाले गोपनीय शाखा के कर्मचारियों को दान करता हूं। मैं संघ में स्वयंसेवक रहा हूं, इसलिए पहले दिन कुर्सी पर बैठकर अध्यक्षता कर रहे होते हैं तो दूसरे दिन कुर्सी के सामने दरी पर बैठकर साधारण कार्यकर्ता की भूमिका निभाते हैं। मेरे आदर्श पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल हैं। जब वे इतना बड़ा त्याग कर सकते हैं तो मैं पच्चीस फीसदी तो कर ही सकता हूं। आयोग का पूरा स्टाफ खदरी की विदाई के समय भावुक हो गया। आप भी कमेंट करके बताएं, क्या आप भी खदरी की विदाई पे भावुक हैं कि आप खुश हैं? ठीक है जी, इस वीडियो में इतना ही। मुलाकात करेंगे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Okay, take care, bye bye, thank you.